So hi guys welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे 10 टेक कंपनीज के नाम बताने वाली हूँ और उनके टारगेट प्राइस बताने वाली हूँ, जिसमें इन्वेस्टमेंट करके आप शॉर्ट टर्म में नहीं लॉन्ग टर्म में भी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो, यानी कि शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों के लिए आप इनका यूज कर सकते हो। तो वीडियो को जो है वो पूरा देखिएगा और जो लोग इस चैनल के ऊपर अभी नए हैं और फर्स्ट टाइम इस वीडियो को भी देख रहे हैं तो उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पर निफ्टी BANKNIFTY का डेली एनालिसिस वीडियो बनाती हूँ। इसके साथ साथ जैसे कि अभी ये स्टॉक के ऊपर मैंने वीडियोस बनाए हैं, इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के ऊपर वीडियोस बनाए हुए हैं और आगे भी बनाऊंगी, जैसे कि अभी टेक कंपनीज के ऊपर मैं वीडियो बना रही हूँ। 10 ऐसी कंपनियां मैं आपके लिए लेके आई हूँ जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करके अच्छा बेनिफिट जो है वो बना सकते हैं। तो आपको ये सारे वीडियोस मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। इसके साथ साथ आपको एजुकेशनल वीडियोस भी मिल रहे हैं, जैसे कि ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज हो गई, ऑप्शन चेन एनालिसिस हो गया, कैंडल स्टिक पैटर्न के ऊपर, टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, ऑप्शंस में कैसे काम होता है, कैसे प्रॉफिट बनाना होता है, इन सब के ऊपर भी आपको मेरे चैनल के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे। तो जो लोग नए हैं तो वो लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा और जल्दी से हमारे 50,000 सब्सक्राइबर्स जो है वो कंप्लीट कर दीजिएगा, ताकि मैं और बेहतर वीडियोस बना सकूं, मुझे भी मोटिवेशन मिले अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। और बहुत सारे लोग मेरा जो निफ्टी BANKNIFTY का जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स होते हैं वो कैसे मैं निकालती हूँ, इस वीडियो का वेट कर रहे हैं, तो वो भी मैं 50,000 सब्सक्राइबर पूरे होने के बाद अपलोड कर दूंगी। तो जल्दी से जल्दी 50,000 सब्सक्राइबर्स का मार्क पार कर दीजिएगा। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप निफ्टी BANKNIFTY के ऑप्शंस में काम करना चाहते हैं, स्टॉक्स के ऑप्शंस में काम करना चाहते हैं, तो आप मेरा पब्लिक TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी कोई फीस नहीं है, वो फ्री चैनल है। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक जो है वो दे दिया है, आप डायरेक्टली लिंक से भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको पेड चैनल ज्वाइन करना है तो भी आपको सारी इन्फॉर्मेशन वहां पर मिल जाएगी। अभी देखिए, अभी वीकेंड ऑफर चल रहा है जहां पर आपको अच्छे से अच्छा डिस्काउंट भी मिल रहा है, तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। कुछ भी अगर क्वेरी होगी तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर मिल जाएगा जो कि मेरा पर्सनल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट है, तो आप मुझे वहाँ पर जो है वो मैसेज कर सकते हैं। सो I hope कि आपको समझ में आ चुका है सब बातें। अभी चालू करते हैं हमारा आज का जो टेक्निकल स्टॉक्स के ऊपर हमने आज जो वीडियो बनाया है उसके बारे में जानकारी देने के लिए। तो पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगी, अभी फ़िलहाल बहुत सारी नए ज़माने की टेक कंपनियों में हाल ही में अगर फंड जुटाने के लिए आईपीओ का रास्ता अपनाया है और शेयर बाजार में ऑलरेडी लिस्ट हो गए हैं, तो उनमें से जो कुछ टॉप कंपनियाँ हैं जिनके प्रोडक्ट्स का जो यूज़ है वो बहुत सारे इन्वेस्टमेंट भी करते हैं इन्वेस्टर्स, तो वही इनमें से कुछ छोटी कंपनियाँ भी शामिल है। और अगर आप इनमें इन्वेस्टमेंट के लिए नए ज़माने की बेहतर टेक कंपनियों की अगर आप खोज कर रहे हैं तो आपको ये वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। तो मैंने यहाँ पर कुछ 10 ऐसी टेक कंपनियाँ बताई हुई हैं जिनमें मैं खुद बुलिश हूँ और ओवरऑल अगर मार्केट भी देखें तो इसमें हमें अच्छे से अच्छा प्रॉफिट जो है वो बन सकता है। शॉर्ट टर्म के साथ ही लॉन्ग टर्म में भी अच्छा प्रॉफिट और बेनिफिट हमें यहाँ पर मिल सकता है। तो पहला जो नाम है वो है पेटीएम। तो देखिए पेटीएम के शेयरों में हाल ही में काफ़ी हमें अप्स एंड डाउन्स देखने को मिले हैं। इसके क्वार्टरली नतीजे के बाद एक और जहाँ इसमें तेज़ी देखी गई थी, वही ब्लॉक डील के बाद एक गिरावट भी आती हुई हमें देखने को मिली है। सो, यहाँ पर अगर हमने देखा है तो आठ सौ पैंतालीस रुपये का टारगेट यहाँ पर है और अगर इस समय इसके एक शेयर की कीमत हम लोग देखें तो सिक्स फिफ्टी रुपये है। तो इन्वेस्टमेंट को यहाँ पर तीस परसेंट तक का मुनाफा होने की जो चांसेस है, संभावना है, तो यहाँ पर आप 845 के टारगेट के साथ इस शेयर में अपनी इन्वेस्टमेंट बना सकते हैं। आपको जो है वो स्टॉप लॉस रखना है 608 का। तो ये तो हो गई पेटीएम की बात। पेटीएम के लिए मैंने टारगेट, स्टॉप लॉस और बाइंग प्राइस बता दी है। सेकंड जो शेयर है वो बहुत पॉपुलर है और बहुत बढ़िया चला है, नायका। तो नायका के शेयरों में हाल हाल ही के दिनों में अगर हम लोग देखें तो एक गिरावट जो है वो बड़ी हमें देखने को मिली थी और पिछले कुछ दिनों में इसमें अच्छी सी तेजी जो है वो भी हमें देखने को मिली है। तो इस शेयर का जो टारगेट प्राइस है जो आपको रखना है वो है वन एटी फाइव रुपीज और ये अभी जो स्टॉक चल रहा है वो 154, 150 के करीब चल रहा है। तो इस भाव में आप इसमें अपनी जो पोजीशन है वो बना सकते हैं और यहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट करने के बाद 20% तक का प्रॉफिट होने की जो संभावना है वो है। और यहाँ पर आपको जो इसका स्टॉप लॉस रखना है वो रखना है वन थर्टी टू रुपीज। तो पेटीएम, नायका दोनों बढ़िया शेयर्स है, दोनों के लिए टारगेट प्राइस और एसएल मैंने बता दिया है। थर्ड जो स्टॉक है, थर्ड जो टेक्निकल शेयर है वो है पॉलिसी बाजार।
तो पॉलिसी बाजार की पेरेंट कंपनी पीबी फिनटेक ने हाल ही में क्वार्टरली इसके जो नतीजे थे उसका ऐलान किया है, जिसके मुताबिक इसके घाटे में कमी आई है। अभी इस स्टॉक को लेकर फिलहाल सभी लोग बुलिश नजर आ रहे हैं और मेरा भी ये पर्सनल व्यू है कि पॉलिसी बाजार में इन्वेस्टमेंट करके आप अच्छे से अच्छा बेनिफिट बना सकते हैं। तो इसका टारगेट प्राइस आपको क्या रखना है, सिक्स ट्वेंटी रुपीज इसका टारगेट प्राइस रहेगा और फिलहाल इसका सीएमपी जो है वो फाइव वन सेवन के आसपास है, यानी कि अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो यहाँ पर आपको ट्वेंटी परसेंट तक का प्रॉफिट होने की संभावना है। स्टॉप लॉस जो रखना है आपको वो फोर थर्टी फोर का स्टॉप लॉस रखना है। जो नेक्स्ट शेयर है वो है एफएल इंडिया। सो इस स्टॉक को मेरे हिसाब से आपको बाय करना चाहिए और इसके लिए जो अपसाइड के लिए टारगेट प्राइस है वो one thousand and three ten rupees है और बीएसई पर इसका करंट जो मार्केट प्राइस है वो वन थाउजेंड एंड फोर्टी सिक्स के आसपास है। सो, इसका मतलब यहाँ पर आपको अगर इस स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट तक का प्रॉफिट होने की संभावना है। और यहाँ पर आपको जो स्टॉप लॉस मैं रखने की सलाह दूंगी वो रख, वो आपको रखना होगा नाइन थर्टी सिक्स रुपीज का। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है कार ट्रेड। कार ट्रेड अगर हम लोग देखें तो इसमें भी मैं बुलिश हूँ और इसका जो अपसाइड के लिए प्राइस टारगेट रहेगा सिक्स फोर्टी रुपीज का, सीएमपी इसका five twenty five, five twenty six के करीब है और इसमें आपको जो है वो स्टॉप लॉस फोर फिफ्टी नाइन का रखना है। तो जो भी मैं स्टॉक्स आपको बता रही हूँ आप उसको लिस्ट कर सकते हैं, उसमें से आपको जो बेहतर लगे उसमें आप इन्वेस्टमेंट करिएगा, आपको जो सही लगे वो आप करिएगा। फिलहाल मैं अपना व्यू जो है वो आपसे शेयर कर रही हूँ इन सब प्राइस, इन सब स्टॉक्स का जो टारगेट है वो क्या रहेगा। अगर कोई ऑलरेडी इसमें पोजीशन बनाया हुआ है तो उनके लिए भी ये हेल्पफुल हो जाएगा। जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है गो फैशन। तो गो फैशन भी बढ़िया स्टॉक है और इसका अपसाइड के लिए जो टारगेट प्राइस है वो वन थाउजेंड एंड थ्री टेन और थ्री ट्वेंटी के करीब है और यहाँ पर इसका सीएमपी चल रहा है वन थाउजेंड एंड फाइव सिक्स के करीब। और अभी अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको यहाँ पर तीस परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट होने की संभावना है और इसमें आपको जो स्टॉप लॉस रखना है वो नाइन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस रखना है। पिछले कुछ समय में इसमें अच्छे से करेक्शन भी देखने को मिला है और ऐसा यहाँ पर है कि करेक्शन मिलने के बाद एक अच्छी तेजी हमें देखने को मिलती है। तो इसी स्टॉक के अंदर भी वही हाल है कि अभी एक करेक्शन हुआ है तो एक अच्छी तेजी जो है, एक अच्छा बुलिश पैटर्न जो है वो इस स्टॉक में हमें देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है इंडिया मार्ट। तो इंडिया मार्ट के लिए जो मेरा अपसाइड के लिए टारगेट प्राइस है वो है फाइव थाउजेंड एट एटी और एट नाइन्टी का।
तो यहाँ पर अभी इसका सीएमपी चल रहा है 4775 के करीब और यहाँ पर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं अभी तो आपको 20 से 25 परसेंट तक का रिटर्न इस स्टॉक के अंदर मिल सकता है। स्टॉप लॉस आपको रखना है 4230 का। स्टॉप लॉस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कोई भी ऐसे बिना स्टॉप लॉस के कोई भी ट्रेड नहीं करेगा, ये मैं पहले से बोलती आई हूँ। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है map my India. So map my India भी कुछ समय पहले आईपीओ में लेकर आई थी, जो कि उसने अभी अच्छे से परफॉर्म भी किया है। अभी अगर देखें इसका टारगेट प्राइस तो वो है one thousand and three fifty rupees और फिलहाल सीएमपी इसका चल रहा है one thousand and ninety six ninety seven के करीब। तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं स्टॉप लॉस के साथ 973 के। इसमें भी अच्छे से अच्छा रिटर्न आपको मिल सकता है। नेक्स्ट जो है वो है नज़ारा टेक। तो इसका जो टारगेट प्राइस मैंने रखा हुआ है वो है 650 और 660 का। यहाँ पर इस शेयर में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर स्टॉप लॉस जो है वो 490, 480 का रखना है। स्टॉप लॉस सभी को लगाना है, मैं फिर से कह रही हूँ। और ये जो इन्वेस्टमेंट है ये करने से पहले आप सोच सकते हैं कि आपको कितना कैपिटल यूज करना है और कितना नहीं। जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है रेट गेन। तो रेट गेन भी बढ़िया स्टॉक है और इसका अपसाइड के लिए 450 का टारगेट है। अभी इसका जो सीएमपी चल रहा है वो 377 के करीब चल रहा है, तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अभी आपको जो स्टॉप लॉस लगाना है वो 323 का लगाना है और फिर आप इसमें अच्छे से अच्छा रिटर्न बना सकते हो। 20 से 22 परसेंट तक का आपको इसमें प्रॉफिट होने की संभावना बनी हुई है। तो ये जो सारे स्टॉक्स मैंने अभी आपको बताए हैं, आप इसमें जो आपको सही स्टॉक लगे आपके कैपिटल के हिसाब से उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये आपकी राय रहेगी आपको इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है। मैंने अपना व्यू जो है वो आपको शेयर किया हुआ है। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.